और यहाँ दोस्तों मैं डिवाइस की सेटिंग में हूं, बिल्कुल लास्ट में आते हैं। यहाँ पे आपको दिखेगा अबाउट डिवाइस, आप इस पे क्लिक करें। यहाँ पे ध्यान दीजिए, डिवाइस का मॉडल नंबर है Realme P1 Pro 5G, RMX है 3844 और यहाँ पे नीचे आते हैं, डिवाइस का एंड्रॉयड वर्जन देखिए दोस्तों, बिल्कुल लेटेस्ट डिवाइस हमारी Android 14 से अप टू डेट है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, ये जो ट्रिक मैं आपको बताऊंगा ना, इस ट्रिक को फॉलो करके आप Realme के उन सभी मोबाइल का FRP bypass कर सकते हैं जिसकी सिक्योरिटी बिल्कुल लेटेस्ट Android 14 से अप टू डेट होगी। सारे मॉडल्स का FRP बिल्कुल सेम टू सेम इसी तरीका से रिमूव होगा। फिलहाल दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है Realme ब्रांड की है। बैक साइड में नीचे की तरफ आप देख सकते हैं Realme की ब्रांडिंग है और इसका मॉडल नंबर है Realme P1 Pro 5G। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Realme P1 Pro 5G। दोस्तों आपके पास Realme की कोई भी मोबाइल हो, XYZ कोई भी मोबाइल, और आपकी डिवाइस Gmail account lock है यानी कि FRP lock है, ये कैसे कंफर्म करें? छोटा सा ट्रिक आपको बताता हूं। सिंपल मैं इस एरो पे क्लिक करता हूं और थोड़ा सा मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं। आप ऊपर की तरफ कोने में ध्यान दीजिए, एक छोटा सा लॉकर शो कर रहा है। तो इस टाइप का लॉकर अगर आपके भी डिवाइस में शो करता है ना, तो इसका मतलब कंफर्म है कि डिवाइस आपकी जीमेल अकाउंट लॉक है यानी कि FRP lock है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Realme P1 Pro 5G, ये पूरी तरह से FRP lock है यानी कि जीमेल अकाउंट लॉक है, gmail id lock है। यहां पे देखिए दोस्तों, ये मैसेज आ गया, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं दोस्तों। और इस ऑप्शन को अगर ऊपर से आप स्किप करेंगे ना, तो यहाँ पे देखिए ये मैसेज आ गया। इस मैसेज का मतलब ये हुआ दोस्तों कि आप अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करें, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ पे डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया, डिवाइस कनेक्ट हो गई। अब यहां से कर देते हैं नेक्स्ट। कुछ सेकंड वेट करने के बाद दोस्तों आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Realme P1 Pro 5G, ये पूरी तरह से FRP lock है यानी कि जीमेल अकाउंट लॉक है। और ये देखिए दोस्तों, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ेगी जब आपकी डिवाइस FRP lock होगी। डिवाइस का FRP bypass करने के लिए दोस्तों यहां आपके पास एक ऑप्शन है ड्रा लॉक स्क्रीन पैटर्न, यानी कि आपको ये पैटर्न ड्रॉ करना होगा। पैटर्न हमें नहीं पता है, पैटर्न की जगह पे पिन या पासवर्ड भी हो सकता है। चूंकि पैटर्न का ऑप्शन है और पैटर्न हमें नहीं पता है तो इस ऑप्शन को हम यहां ऊपर से कैंसिल कर देंगे। और अब देखिएगा यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट। ये देखिए वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया, यानी कि डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपको इसी डिवाइस का जीमेल आईडी यानी कि ईमेल आईडी यहां पे वेरीफाई करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। ओके, तो कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस हमारी FRP lock है। अब देखिए कैसे इसका FRP रिमूव करेंगे। सबसे पहले आपको यहां से बैक जाना है कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे मोबाइल को आपने वाईफाई से कनेक्ट किया था। यहां पे देखिए हमने कनेक्ट किया है, मैं सिंपल इस नेटवर्क पे क्लिक करूंगा। यहां पे दिखेगा शेयर, शेयर पे क्लिक करेंगे, नियर बाय का ऑप्शन दिखेगा, नियर बाय पे क्लिक करिए, कंटिन्यू आएगा, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कोने में देखेंगे थ्री डॉट है, थ्री डॉट पे क्लिक करिए। उसके बाद सेटिंग पे आपको क्लिक करना है।
Learn more about quick share, आप इस पे क्लिक करें। थोड़ा सा वेट करेंगे, कोने में आप देखेंगे थ्री डॉट शो करेगा, आप सिंपल थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद शेयर आर्टिकल पे क्लिक करें। शेयर आर्टिकल पे क्लिक करते ही दोस्तों देखेंगे शेयर के ये सारे ऑप्शन शो करेंगे। आप इसे पकड़ के ऐसे लेफ्ट से राइट करें। यहाँ पे दिखेगा मैसेज, आप सिंपल मैसेज पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्लिक करना न्यू मैसेज पे। न्यू मैसेज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों टाइप नेम फोन नंबर का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ भी टाइप करना है, वन टू थ्री कुछ भी आप टाइप कर दें। यहाँ पे आप देखेंगे सेंड टू का ऑप्शन दिखेगा, आप सेंड टू पे क्लिक करेंगे, मैसेज बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक ये मैसेज आ गया। आपको करना क्या है, ये सारे मैसेज को सेलेक्ट करना है और इसे डिलीट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसे डिलीट कर देता हूं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको टाइप करना है W W W dot YouTube dot com. Display पे आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। तो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ W W W dot YouTube dot com. Okay, अब उसके बाद सामने दिखेगा एस एम एस, आप एस एम एस पे क्लिक करें। यहाँ पे टैप टू लोड प्रीव्यू दिखेगा, आप इस पे क्लिक करें तो यहाँ पे यूट्यूब का लिंक दिखाई देगा। आप सिंपल इस यूट्यूब पे क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस में यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। एक चीज ध्यान दें, इस टाइप से जो भी परमिशंस आएंगे सारे परमिशन को आपको अलाउ करना है। नीचे की तरफ देखिए अकाउंट का ऑप्शन है, आप अकाउंट पे क्लिक करें। कोने में आपको ऊपर की तरफ दिखेगा सेटिंग, सेटिंग पे क्लिक करें। यहां से ब्लैक कलर का जो है इसे पकड़ के ऐसे नीचे कर दें, आपको दिखेगा अबाउट, अबाउट पे क्लिक करें। यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विसेज दिखेगा, इस पे क्लिक करें तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस में क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा। यूज विदाउट एन अकाउंट, आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर लें और उसके बाद यहां से नो थैंक्स कर दें। ओके, अब दोस्तों यहां इस एड्रेस बॉक्स पे आप क्लिक करें। यहां पे आपको सिंपल टाइप करना है एड रोम। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं एड रोम टाइप करने के बाद आप एंटर कर दें। एड रोम कस्टम रोम आपको दिखेगा, इस पे क्लिक करें। एड रोम की मेन वेबसाइट ओपन हो जाएगी। कोने में देखिए सर्च के बगल में थ्री डॉट है, आप थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद bypass एपीके दिखेगा, इस पे क्लिक करें। यहाँ पे ऐड आ गया तो इसे आप ऊपर से यहां से कट कर दें। ओके, अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आए, बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। ओपन सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पे क्लिक कर लें तो आप देखेंगे दोस्तों आपकी डिवाइस की मेन सेटिंग यहाँ पे ओपन हो जाएगी। ओके, अब यहां दोस्तों थोड़ा सा ऊपर आते हैं, आपको एक ऑप्शन दिखेगा होम स्क्रीन लॉक स्क्रीन का, आप इस पे क्लिक करें। उसके बाद ऊपर से second number home screen layout दिखेगा, आप इस पे क्लिक करें तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस का होम स्क्रीन यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ध्यान दीजिए ये सिर्फ और सिर्फ आपके डिवाइस का होम स्क्रीन ओपन हुआ है, अभी आपकी डिवाइस अनलॉक नहीं हुई है। यहां देख सकते हैं अभी भी कोने में लॉकर शो कर रहा है। ओके, अब देखिए दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, यहां से सारे मेन्यू को ओपन करना है। आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन दिखेगा क्लोन फोन, ये रहा। आप सिंपल क्लोन फोन पे क्लिक करके क्लोन फोन एप्लीकेशन ओपन कर लें। अब देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे जरूरत पड़ेगी आपको किसी दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस की, तो किसी भी ब्रांड की एक दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस आप ले लें। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैंने एक दूसरी एंड्रॉयड मोबाइल ली है, ठीक है। आपको इसमें करना क्या है दोस्तों, सिंपल प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन का नाम है क्लोन फोन। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं क्लोन फोन टाइप करके मैं सर्च करूंगा और यहां पे ध्यान दीजिए दोस्तों, clone phone one plus app, आपको इस एप्लीकेशन को सिंपल ये जो दूसरी डिवाइस है इसमें इंस्टॉल कर लेना है।
एप्लीकेशन इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा वेट करिए। इंस्टॉल हो गया। अब आप सिंपल इस एप्लीकेशन को ओपन कर लें। ओपन करने के बाद आप देखेंगे दोनों एप्लीकेशन का इंटरफेस सेम है, बस कलर चेंज है। अब देखिए दोस्तों, ये न्यू डिवाइस है जो कि लॉक है, तो this is the new device, आप इस पे क्लिक करें। परमिशंस जो भी आए तो मैंने आपको पहले बता दिया, सारे परमिशन को आपको स्टेप बाय स्टेप अलाउ करना है। यहां से अदर एंड्रॉयड पे क्लिक करेंगे, यहां पे देखिए ये क्यूआर कोड आ गया। अब ये ओल्ड डिवाइस है तो this is the old device, आप इस पे क्लिक करें। जो भी परमिशंस ऑफ है आपको उसको ऑन करना है, तो यहां सेटिंग पे क्लिक करता हूं, परमिशन ऑफ है ऑन किया, बैक आ गया। सारे परमिशन को स्टेप बाय स्टेप आपको अलाउ करना है, तो यहाँ पे सारे परमिशन को मैं अलाउ करूंगा, ठीक है। यहाँ पे टर्न ऑन का ऑप्शन आ गया, टर्न ऑन पे क्लिक करेंगे, परमिशन को ऑन करेंगे, बैक आ जाएंगे। This is the old device, इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए स्कैनर आ गया। अब आपको करना क्या, इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है, ठीक है। तो ये देखिए मैं स्कैन करता हूं, जैसे ही स्कैन करेंगे तो आप देखेंगे दोनों मोबाइल आपस में कनेक्ट हो जाएगी, ठीक है। थोड़ा सा वेट करिए और ये देखिए कनेक्टिंग प्रोसेस हो रहा है, यहाँ पे प्रिपेयरिंग डेटा, कुछ सेकंड वेट करिए। कुछ सेकंड वेट करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे, ये देखिए सबके सामने आप देख सकते हैं, ये देखिए चेक बन के आ गया। आपको सारे को अनचेक करना है। अनचेक करने के लिए सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है आप इसे ऐसे चेक कर लें, उसके बाद यहां से अनचेक कर दें, ओके। उसके बाद दोस्तों आप नीचे आ जाएं, यहां पे आपको दिखेगा एप्स, आप एप्स पे क्लिक करें तो सारे एप्लीकेशन की लिस्ट आ जाएगी। आपको करना क्या, इन सारे एप्लीकेशन में से कोई एक एप्लीकेशन, किसी एक एप्लीकेशन को चेक करना है। तो चलिए मैंने फ्लिपकार्ट चेक किया, ऊपर से सिंपल आप ओके कर दें। स्टार्ट मिग्रेशन, आप इस पे क्लिक करें। पासवर्ड डाल रखा है तो यहां पे मैं पासवर्ड वेरीफाई कर दूंगा, ओके। पासवर्ड वेरीफाई करने के बाद ये देखिए सेंडिंग रिसीविंग, एक एप्लीकेशन जो हमने चेक किया वो एप्लीकेशन इस डिवाइस में ट्रांसफर हो जाएगा। ये देखिए ट्रांसफर कंप्लीट। अब इस डिवाइस का वर्क फिनिश, इसको मैं साइड में रख लेता हूं, ठीक है। और यहां पे देखिए जो एप्लीकेशन हमने सेंड किया इसमें ट्रांसफर हो गया। यहां पे रिज्यूम का ऑप्शन दिखता है, रिज्यूम पे क्लिक कर दें, यहां से सिंपल डन पे क्लिक कर दें। यहां से आपको ऊपर से स्किप करना है, नीचे से सिंपल आप डन पे क्लिक करें। रियलमी यूआई नीचे की तरफ मिलता है गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस अब जाके आपकी device Realme P1 Pro 5G का FRP lock यानी कि Gmail account lock, Gmail ID lock पूरी तरह से bypass हो गया। लेकिन दोस्तों यहां पे एक चीज ध्यान दे, डिवाइस का एफआरपी पूरी तरह से bypass हो गया, कोने में देख सकते हैं कोई भी लॉकर शो नहीं कर रहा है। लेकिन एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, ऊपर से कभी-कभी क्या होता है ना, नोटिफिकेशन पैनल वर्क नहीं करता है। ये देखिए नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है, ओके। तो इसके लिए करना क्या है, आपको डिवाइस को एक बार मैनुअल रीसेट करना है। कैसे करेंगे, डिवाइस की सेटिंग में जाएं, सबसे लास्ट में आ जाएं, यहाँ पे आपको दिखेगा एडिशनल सेटिंग, इस पर क्लिक करें। उसके बाद बिल्कुल लास्ट में आए, बैकअप एंड रीसेट दिखेगा, इस पर क्लिक करें। रीसेट फोन, आप इस पर क्लिक करें। इरेज ऑल डेटा, आप इस पर क्लिक करें और यहां से इरेज डेटा, इरेज डेटा, यानी कि डिवाइस को एक बार मैनुअल रीसेट जरूर कर लें। यहाँ पे डिवाइस आपकी रिबूट हो जाएगी, डिवाइस रिबूट होकर ऑन होगी तो आपको फिर से कंप्लीट सेटअप करना है। ये पूरा फुल प्रोसेस है Realme P1 Pro 5G का FRP bypass करने का। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगे वीडियो तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.